आमतौर पर किसान कड़ी मेहनत कर एक फसल की खेती कर अपना जीवन यापन करते हैं, लेकिन वैशाली के एक किसान ने दूसरे किसानों को जो राह दिखाया है वह आने वाला समय किसानों के लिए मील का पत्थर साबित हो सकता है। दरअसल लालगंज के रिखर गांव निवासी धैवेंद्र ने एक एकड़ में नींबू का बागान लगाकर अपना घर परिवार चला रहे थे। इसी बीच जिला उद्यान अधिकारी ने उन्हें नींबू के बीच ओल लगाने की सलाह दी, जिस पर अमल कर धैवेंद्र ने नींबू के बागान में ओल की खेती शुरू की। इसके बाद जो कुछ हुआ उसने किसान की तकदीर बदल दी। धैवेंद्र ने बताया कि जिला उद्यान केंद्र से ओल का बीज लेकर एक एकड़ में लगाया, अब वह तैयार हो चुका है। धैवेंद्र ने बताया कि एक कट्ठा में लगभग पंद्रह हजार रुपये का मुनाफा होता है। अब वह ओल की खेती से सात महीने में तीन लाख रुपए से अधिक का मुनाफा कमाएंगे। वह बताते हैं कि व्यापारी खेत से ही ओल ले जाते हैं।
हम नींबू का बगानी लगा रखे थे पहले से। इसके बाद जिला उद्यान कार्यालय से हम पपीता वगैरह रोपते हैं, बराबर जाना आना लगा रहता है। वहाँ जब गए डीएचओ साहब बोले कि आप अपने बागवानी में ओल का खेती कीजिए। हमने एक एकड़ का अप्लाई किया, एक एकड़ का बीज वहाँ से मिला अनुदानित दर पर। इसके बाद जब खेती करके अब आए यहाँ, काम करके खाद उद दे दिया, गोबर दे करके लाइन बाई लाइन जैसे हमें बताया गया उस ढंग से हमने किया। करने के बाद आज जो है ओल कुड़ने का समय आ गया। सात महीने का ये खेती है। सात महीने में तकरीबन जो है वो दस रुपये किलो से लेकर के चालीस रुपये किलो बिकती है, जिसमें मैक्सिमम अगर दस रुपये किलो ही बिक जाए तो पंद्रह हज़ार रुपये तकरीबन कट्ठा का जो है इनकम इसमें एक्स्ट्रा हो गया हमारा। एक एकड़ में है तकरीबन तीन लाख रुपए का होता है। दस हज़ार रुपया इसमें एकदम बहुत खर्च खर्च कोई नहीं है, लेकिन दस हज़ार और अगर हम काट दे रहे हैं रख रखाव चाहे ये सब करने में, फिर भी दो लाख रुपये हम कमा लेंगे। दूसरी बात है कि इसका रख रखाव का कोई झंझट नहीं है। आज अगर हम पैकार को दे रहे हैं तो दस रुपये किलो में हमारा लेगा वो। इसको खाली ज़मीन में हम इसको टाल करके रख दे रहे हैं, फिर भी हम ये रह जाएगा, सड़े गलेगा नहीं, और ये तीस से चालीस रुपये किलो बेस्ट सीजन में बिक जाता है।
तब क्या कहीं से अ, समझे थे इसको कि भाई
नहीं, वो तो जिला उद्यान के जाने के बाद वहाँ पता चला और वहीं डीएचओ साहब बोले कि ओल का खेती आप कीजिए। ओल अदरक दोनों बोले थे, तो हमने ओल का अप्लाई किया और ओल ला करके रोपा।
तो अभी क्या फल साइज क्या है अभी?
साइज अभी दो किलो से लेकर पाँच किलो तक का है।
अच्छा, कितने दिन बाद इसको निकालिएगा आप?
इस ये अब तो एक महीने बाद निकाल लेंगे।
हाइब्रिड बीज होने के कारण अधिक उपज भी होती है। उन्होंने बताया कि हम एक पेड़ के नीचे से पाँच से सात किलो का ओल निकालते हैं। एक महीने में पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा और अब धीमे धीमे फसल निकलना भी शुरू हो चुका है। अगर व्यापारी नहीं ले जाते हैं तो यह जल्दी खराब भी नहीं होता है।